उमेश यादव और रविचंद्रन अश्विन की कातिलाना गेंदबाजी के दम पर भारतीय टीम ने दूसरे टेस्ट के पहले दिन बांग्लादेश की पहली पारी दो सौ सत्ताईस रनों पर निपटा दी। पाटा पिचों के बादशाह माने जाने वाले तेज गेंदबाज उमेश यादव ने पंद्रह ओवरों में पच्चीस रन देकर चार शिकार किए तो अश्विन ने भी इकहत्तर रन देकर चार विकेट लिए। इन दोनों के अलावा उनादकट ने बारह वर्ष बाद वापसी करते हुए सोलह ओवर की गेंदबाजी में पचास रन देकर दो विकेट झटके। टॉस गंवाने के बाद भारतीय कप्तान राहुल ने मोहम्मद सिराज और उमेश यादव से गेंदबाजी की शुरुआत करा और नौवें ओवर में पहले बदलाव के रूप में उनादकट को गेंद सौंपी। इस तेज गेंदबाज ने बादल छाए रहने का पूरा फायदा उठाया तथा शंटो और जाकिर दोनों को अपनी अंदर आती गेंदों से परेशान किया। उनादकट ने आखिर में चौदहवें ओवर की अतिरिक्त उछाल लेती हुई पांचवीं गेंद पर जाकिर को चकमा दिया। बल्लेबाज ने कट काटने के प्रयास में पॉइंट पर खड़े राहुल को आसान कैच दिया। अश्विन ने अगले ओवर में शंतो को पगबाधा आउट किया, जिन्होंने आगे पिच की गेंद पर शॉट नहीं खेलने का फैसला किया था। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ दिसंबर दो हज़ार दस में सेंचुरियन में टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण करने के बाद अपना पहला टेस्ट मैच खेल रहे उनादकट ने दो मैचों के बीच एक सौ अठारह मैच में बाहर रहने का नया भारतीय रिकॉर्ड बनाया। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज उनादकट ने बांग्लादेश के बल्लेबाजों को परेशानी में रखा और पहले टेस्ट मैच में शतक जड़ने वाले जाकिर हसन पंद्रह को विकेट लिया। उन्होंने दूसरे सत्र में भी प्रभावशाली प्रदर्शन करके मुशफिकुर रहीम छब्बीस को पवेलियन का रास्ता दिखाया। यह अच्छी लेंथ वाली गेंद थी जो रहीम के बल्ले को चूमती हुई विकेटकीपर ऋषभ पंत के हाथों में समा गई। सुबह के सत्र में नजमुल हुसैन शंटो ने चौबीस का विकेट लेने वाले अश्विन के लंच के बाद लिटन दास पच्चीस को आउट किया, लेकिन मोमिनुल ने एक छोर संभाले रखा, लेकिन चाय के बाद वह एक सौ सत्तावन गेंदों में बारह चौके और एक छक्के की मदद से चौरासी रन बनाए। यह टेस्ट क्रिकेट में उनका एक सोलहवां अर्धशतक है। बांग्लादेश के दूसरे सत्र में शुरुआत अच्छी नहीं थी रही तथा शाकिब अल हसन सोलह लंच के बाद अपनी पहली गेंद पर ही आउट हो गए। उन्होंने उमेश यादव की गेंद पर मिड ऑफ पर खड़े चेतेश्वर पुजारा को आसान कैच दिया। उनादकट ने रहीम को आउट करके ये साझेदारी तोड़ी। लिट्टन ने आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी की तथा दो चौके और एक छक्का लगाया, लेकिन अश्विन की फुल लेंथ गेंद को फ्लिप करने के प्रयास में उन्होंने के एल राहुल को कैच थमा दिया। इसके बाद निरंतर अंतराल पर विकेट गिरते रहे और पूरी टीम दो सौ सत्ताईस रन पर ऑल आउट हो गई।